हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल ट्रेवल फूट्स नापलोद दुनिया पर कैसे हैं आप सब उमीदे भागवान भूले किरपा से सब बढ़िया ही होंगे चलिए आज हम आपको भारत में स्वागवान स्यू के 12 जोतिलिंगों में से एक वा महरास्त राज में पच्चमी घाट के सेयाधरी नमक परवत परिस्थित भीमा संकर जोतिलिंग के बारे में देने वाले हैं संपूर्ण जानकारी दोस्तो भीमा संकर जोतिलिंग भगवान सिव के बारा जोतिलिंगों में से छटवा है इस भीमा संकर जोतिलिंग का सिविलिंग काफी मोटा है इसलिए इसे मोटेश्वर महादेओ के नाम से भी जाना जाता है दोस्तो आप भीमा संकर जोतिलिंग के दर्शन को कैसे आएं, कहां रुकें, यात्रामे कुल कितना खड़ चाता है, साथ ही आसपास की जगहों को कैसे गुमें, इसके बारे में हम देंगे एक पूरी जानकरी बस आप हमारे साथ बने रहें और देखें हमारा ये छोटा सा पूरा वीडियो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि भीमा संकर जोतिलिंग जाने के लिए सबसे अच्छा समय कौन सा होगा दोस्तो भीमा संकर जोतिलिंग मंदर जाने के लिए बारें बात करें तो वैसे आप यहाँ पूरे साल में कभी भी अपनी सुद्धा के नुसार जब भी टाइम मिले दर्शन को जा सकते हैं लेकिन मौसम को देखते हुए सबसे अच्छे समय की बात करें तो आपको बता दें अक्टूबर से मार्च की बीच का समय सबसे सही रहेगा चली जोस्तो अब हम बात करते हैं आप यहाँ किन-किन सादनों से पहुँच सकते हैं पूरे महरास्ट के महत्मुर्ण जिलों में से एक है इसलिए भारत के सभी अन्य जगों से अच्छी तरह से रेल हवाई वा सड़क मार्क से जुड़ा हुआ है और पूरे से भीमसंकर मंदिर की जो दूरी है वो मातर 100 क्लूमेटर है सबसे पहले बात करते हैं हम ट्रेन की तो इसका नजदी की रेल्वे स्टेशन पूरे जंक्शन रेल्वे स्टेशन है पूरे रेल्वे स्टेशन भारत के अन्य सभी मुख के रेल्वे स्टेशन से अच्छी तरह से कनेक्ट है भारत के सभी मुख्य सहरों से आपको पूरे जंक्षंच के लिए ट्रेने मिल जाएंगे दोस्तों अगर दूरी की बात करें तो पूरे रेलवे सेशन से मंदिर की दूरी लगबग 110 किलो मिटर है रेलवे सेशन से आपको आगे सलक मार्क से टैक्सी या बस से जाना होगा जिसके बारे में हम आगे विस्तार से बताने वाले हैं दोस्तों अगर दूरी की बात करें तो भीमा संकर की दूरी नासिक से 205 किलो मिटर मुंबई से लगबग 220 किलो मिटर सेडी से लगबग 125 किलो मिटर पूरे से 110 किलो मिटर और तरंबकेशवर से लगबग 200 किलो मिटर की है चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं हवाई मार की तो इसका नजदी की हवाई अड़ा पूरे एरपोर्ट ही है दोस्तो पूरे हवाई एड़े से भीमा संकर जोतिलिंग की दूरी मातर 105 किलोमेटर है आप यहां से प्राइवेट टैक्सी लेकर या बस से सीधे मंदर पहुच सकते हैं चलिए अब हम बात करते हैं बसों की जो की बहुत ही जरूर ही है शिवाजी नगर बस स्टेंड से आपको भीमा संकर के लिए MSRTC की बसे सुबा से ही मिलने लगती है जो की 3-4 घंटे में आपको भीमा संकर छोड़ती है आप चाहे तो सुबा जल्दी निकल कर दर्शन कर साम को वापस पूरे लोट सकते है महरास्ट में MSRTC की बसों की जो कनेकफटी है वो बहुत भी अच्छी है दोस्तों आपको मुंबई, औरंगाबाद, नासीक, स्रीटी, आजी, सहरो से भी सीधे पूरे के लिए बसे मिल जाएंगे मैं भी पूरे से सुबा साथ से आट बजी के बीज बस लेकर वीमसंकर पहुच वाता हूँ और दर्शन के बाद हम साथ बजे तक वापस पूरे पहुच गया थे वीमसंकर से भी आपको हर आदी घंटे में पूरे के लिए बसे मिल जाएंगे चलिए हम बात करते हैं टैक्सी की तो आपको बता दें जैसी पूरे रेल्वे से से आप बाहर निकलते हैं तो रेल्वे से से बाहर से आपको प्रवेट टैक्सी दो जर से 25 रुपए में भीमसंकर मंदिर के लिए मिल जाएगी इसके लावा यदि आप पूरे बस स्टेंड पहुच रहे हैं तो वहां से भी आपको टैक्सी असानी से मिल जाएगी मुंबई से मंदिर की दूरी 220 किलो मिटर, सेडी से 125 किलो मिटर, नासिक से 205 किलो मिटर और तरंबकेश वर जो लिंक से लगबग 200 किलो मिटर है चले जोस्तो अब आपको बता दें कि आप यहां पहुच कर कहां रुखेंगे दोस्तो आपको बस अड़े वा मंदिर के आसपास ही बहुत से होटल मिल जाएंगे जो की काफी बजट में रहते हैं यहां पर आपको 600 से 1200 रुपे में रूम मिल जाएंगे रुखे थे जिसके लिए हमने यहां पर 400 रुपे दिये थे रूम काफी से अच्छा था चलिए हम बात करते हैं दर्शन की दोस्तो महराष्ट में सयाध्री परवत वर इस्तिति यह मंदिर भगवान स्यू के बारा जोतर लिंगों में से एक है इसे मोटेश्वर महादियो के नाम से भी जाना जाता है यहां से भीमा नदी भी निकलती है जो आगे चलकर कृष्णा नदी में मिल जाती है दोस्तो सावान या सिवरात्री जैसे परव को छोड़ दे तो यहां पर आपको अराम से दर्शन मिल जाएंगे मंदिर में मॉबाइल कैमरा आदी ले जा सकते हैं हम भी ले कर गए थे मंदिर के दर्शन के लिए आपको करीब 350 सीड़ियों को उतर कर नीचे जाना होता है दोस्तो यदि बात करें हैं हां के खान बान की तो मंधिर के आसपास ही कई सारे रिस्टूरंट मिल जाएंगे आपको जब सीड़ियां उतर रहे होंगे तो साइड में परशाद की दुकानों साथ कई छोटे रिस्टूरंट आपको मिल जाएंगे जहां काफी किफाइटी रेट पर आपको नौर्थ के साथ साथ इंडियन भाना भी मिल जाएगा चले दोस्तों आपको बता दें कि दर्शन के बाद आपको कहा कहा जाना चाहिए बीमा संकर के आसपास घुमने वाली जगों की बात करें तो आपको गुप्त बीमा संकर जाना चाहिए जो की मुख्य मंदिर से मातर धाई किलूमेटर की दूरी पर है यही पर बीमा नदी का उद्गम भी है इसके लावा आप भीमा संकर, अभ्याराण, हन्वान सरोवर, आदी जगों को भी एक्स्प्लोर कर सकते हैं दोस्तों बहुत से यात्री यहां से दर्शन आदी के बाद महरास के आने जोतिलिंग के दर्शन को भी जाते हैं या दर्शन कर यहां आते हैं हम भी यहां तरंबकेश्वर, सिर्डी, सनी सिंगनापूर, गरशनेश्वर, जोतिलिंग के दर्शन के बाद पहुंचेते हैं जिसके वीडियो हमने पहले ही अप्लोड कर दिये हैं और यहां से दर्शन के बाद हम निकल रहे हैं ओमकार इस्वर जोतिलिंक के दर्शन को जिसकी यात्रा के बारे में हम अपने अगले वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं चलिए तो अब हम बात करते हैं इस वीडियो के सबसे जरूरी बात पर की भीमा संकर्ज होती है लिंक के यात्रा में कुल कितना खर्च आता है। दोस्तों खर्च की बात करें तो हम यहाँ पर सिर्फ बजट सादनों की बात करेंगे तो पूरे रेलवेस्टेशन पहुच आप आटो करके सिवाज इनगर बस स्टेंड एक्सो पचास रुपए में पहुच जाएंगे इसके बाद वहाँ से बस से एक्सो सी से दो सुरुपए में आप सीधे पहुच जाएंगे भीमा संकर और वहाँ बजट होटल लेते हैं तो हजार से बारास रुपए में बजट होटल मिल जाएगा ग्रुप में हैं या दो लोग भी हैं तो होटल का डिवाइड हो जाएगा मतलब कि एक आदमी का लगबग पांसो से छे ना था और इसमें अब खाने का जोड़ लें तो एक विक्ति पर पंदरा सो रुपए से जादा खर्च नहीं आ रहा है क्योंकि यहां पर एक दिन ही दर्शन के लिए काफी है अब इसमें आप अपना ट्रेन खर्च जोड़ कर कुल खर्च निकाल सकते हैं दोस्तों हम अपन लिंक के बारे में देने वाले हैं संपूर्ण जनकारी चलिए दोस्तों इसके साथ मेरा वीडियो समाप्त होता है और यदि आत्रक संबंद में अन्य कोई जनकारी चाहते हैं तो आप कमेंट कर या मेरे इंस्टाग्राम एकाउंट एड़ रेट आम ट्रेवल फूर्स पर भ महत्मूर लगी हो और आपको इससे अपनी ट्रिप लैन करने में थोड़ी भी मंदद मिले तो आप मेरे चैनल ट्रेवल फूर्स को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और बेल आइकन को जरूर दबा दे जिससे आगे भी मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल बिलते रहें इसके साथ अगले वीडियो आने तक के लिए गुडबाय जैहिन जै भारत जै बाबा की